हाइ मैं अरे शनलीक के लिए एक लोदा कर्वार्ठी स्वागत है कि खलाय कहले डीनी करने हो आज बद कर रहे हुँ गोल और जुखे चुँखने लिए नलेशोज के लिए थे पष्यान पानी बंआ त्राइक किमें कोचनल對了 मैश ओब डाले अलू के अली अभच कर देख़ रहा और अजा के हम sponsor डालो के हैं शर्मागता आफbecव तेम दोल सेको और प्राइब करें हो जासे ना क्या सहस्ते जांता है तक सब्सक्राइब कमारे सेत अधियों दून उन्दमिन भाई कि नोजनना रखना डे हैसके द worked तो उतना कलर कलर आ जाएगा उसमें पानी में इसलिए बिल्कुर पानी जैसा होता है वैसे ही रखेंगे हम टांस्प्रेंट सा अब इसमें सफेद मिर्च पाउडर डालेंगे हम बाकि आपके आवेलेबल नहों तो आप डाल सकते पिसी काली मिर्च पर यहां पर मैं वाइट ले रही हूं आधी टीटी असपून और साथ में इसमें सेंधा नमक आप रोटी में जो नमक काते हो भी यूज कर सकते हैं इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं और साथ में इसमें मसाले में जाएगा आलो के मसाले में नारियल का चूरा यह ईजिली मार्कीट में अवैलेबल है नारिल कचूरा दो ती पून नारिल कचूरा अब इसको अच्छी तरह से अश्य परलेबल यह कर लेते हैं यह है कि आपके पास में मलाई भी है अवेलेबल में नारिल के पानीमें जो मलाई निकलती है वह भी डाल सकते आप अब चाहे तो इसमें आलू में पर हर शहर में अवेलेबल नहीं होता है इसलिए जहां अवेलेबल हो आप इसको यूज कर सकते हैं बारिक काटके मलाई को डाल सकते हैं बहुत सिंपल रेसिपी है अपर टेस एकदम अलग है इसका आलू का मसाला हमारा बन गया है हमें कलर देना नहीं है इसलिए इसी तरह का कलर आएगा वाइट सा सर्विंग बोल में निकाल लिया है उपर से थोड़ा सा गार्मिश कर देते हैं नारिल चूरे सी अब इसको साइड में रख देते हैं एक बार अब इसका हम पानी तियार करेंगे यहां पर मैंने कोकनट वाटर लिया है इस तरह के आजकल मार्केट में अवेलेबल हैं यह आ मैं दो बॉटल ले रही हूं यह 200 ml के हैं तो 400 ml कोकनट वाटर ले रहें यहां पर बाकि जितने परसों ने उससे साफ साफ इसको त्यार कर सकते हैं मैंने यहां पर थोड़ी सी बर्फ के टुकड़े ले लिए हैं अच्छा रिफ्रेशिंग सब यह साइगा पानी में परने वाटर डाग रहे हूं नारियल पानी यहां में 400 ml का यूज कर रही हूं इसमें तीन लोग खा सकते इसको ले सकते हैं अराम से पानी का यूज कर सकते तीन परसन अब इसका हमको इसी तरह से कलर रखना है तो इसमें नीबू कर जाएगा एक बार तो यहां मैं एक इसलिएम साइस का था यह नीबू का वीज नहीं जाने चाहिए इसलिए छान के ही लें यह यह जाए निबू का जो आता है रस निकालने का उससे करें है अब इसमें जाएगा नमक, एक टीजपून नमक, यहां मैं सेंधा नमक का यूज़ कर रहे हूं, रूटीन में काम लेते हैं, इसलिए आप कोई भी सॉल्ट ले सकते हैं, और हमेशा टेस्ट कर लें नमक को फिर और जरतों तो डाल सकते हैं, यह बिर्कु परफेक्ट है, इसम अब इसमें कोई मिठास की जूरत नहीं को कि इसमें कोकोनल वाटर जो आते हैं इसमें थोड़ी मिठास होती है, तो यह आपको लगता ही थोड़ा मीठा होना चे तो आप इसमें पिसी चीनी डाल सकते हैं, हमारे यह पानी तयार है, ट्रांस्परेंट पानी, अब सर्व करे अब आपके शहर में नारियल का पानी अवेलेबल ना हो या फ्रेश वाले नारियल अवेलेबल ना हो तो आप इस तरह से भी पानी बना सकते हैं, यहां पर मैंने नारियल का चूरा लेकर उसमें पानी डाल के और इस तरह से बना ले तो यह ट्रांस्परेंट नहीं होगा, तो आप इस तरह से भी पानी तेयार कर सकते हैं, यह पास में की तरह से आप कर सकते हैं आप साब करते हम हमारा अलू का नार्य आरेल उअलू का मसाला आप मेरे चैनल को सब्सक्काइब करने को प्रेस करना न भूलें आगे में जो भी वीडियों लेकर हूं उसका नोटिफिकर्यकिशन आप तक पहुस्ट सकें här वीडियो पसंद आये तो लाइक शेयर कमेंट्स करें तो कोकोनेट वॉट्टर वाला गोलगप्य हमारे तयार है थैंक यू